नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Janta Junction. बिहार की सियासत में एनडीए के अंदर कोहराम मचा हुआ है। जेडीयू बीजेपी एक दूसरे के खिलाफ है, अलग अलग मुद्दों पर एक दूसरे को घेरने की कोशिश कर रहे हैं। नीतीश कुमार की पार्टी के बारे में कहा जा रहा है कि जब से एनडीए के अंदर जेडीयू छोटे भाई की भूमिका में आया है, बीजेपी लगातार दबाव बनाने की कोशिश कर रही है। कई बार बीजेपी कह चुकी है कि जेडीयू के मुखिया नीतीश कुमार कहीं ना कहीं बीजेपी के दयाभाव पर मुख्यमंत्री बने हैं, लेकिन नीतीश कुमार कहीं ना कहीं दबाव बनाने में बीजेपी के ऊपर ही हावी हैं। आपको बता दें कि इस वक्त लगातार जातीय जनगणना को लेकर नीतीश कुमार बीजेपी पर हमलावर हैं, वहीं बीजेपी जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर जेडीयू को घेर रही है। लेकिन जेडीयू का स्टैंड शुरुआती तौर पर यही रहा है कि बिहार में अगर जनसंख्या को नियंत्रित करना है तो इसके लिए महिलाओं को शिक्षित करना होगा। और हाल ही में एक ऐसी घटना आई है जिससे साफ पता चल जाता है कि नीतीश कुमार किस तरीके से बीजेपी पर दबाव बनाने में सफल हैं। आपको बता दें कि पत्रकारों से बात करते हुए नीतीश कुमार ने स्पष्ट तौर पर कहा था कि जेडीयू का स्टैंड बिल्कुल साफ है, बिहार में अगर जनसंख्या को नियंत्रित करना है तो महिलाओं को शिक्षित करना होगा। और दिलचस्प बात यह है कि उस वक्त उनके ठीक पीछे बिहार के दो उप मुख्यमंत्री, चाहे वो रेणु देवी हो या फिर Tarkishor Prasad हो, वहीं खड़े थे और वहां पर नीतीश कुमार ये बयान दे रहे थे कि जिनको जो कहना है कह लें, जिनको जो करना है कर लें, कानून बना लें, लेकिन सच्चाई यही है कि अगर जनसंख्या को नियंत्रित करना है तो इसके लिए महिलाओं को शिक्षित करना होगा। और बिहार में ऐसा हो रहा है क्योंकि पहले बिहार में जनसंख्या का रेशियो चार था, लेकिन अब जो है तीन से कम हो गया और आने वाले पांच से सात साल में ये दो के आसपास पहुंच जाएगा। इसलिए जरूरी है कि महिलाओं को शिक्षित किया जाए। और उस वक्त बात करते हुए नीतीश कुमार ने पीछे मुड़कर Tarkishor Prasad की तरफ देखा और Tarkishor Prasad ने हामी भरी। अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या Tarkishor Prasad बीजेपी की जो लाइन है, बीजेपी को जो लाइन है कि अगर जनसंख्या को नियंत्रित करना है तो जनसंख्या नियंत्रण कानून लाना होगा, तो क्या Tarkishor Prasad पार्टी लाइन से अलग होकर बोल रहे हैं? अब इस पर कहीं ना कहीं Tarkishor Prasad को सफाई देनी होगी, क्योंकि जब नीतीश कुमार पीछे मुड़कर जैसे ही Tarkishor Prasad की तरफ उन्होंने देखा था तब उन्होंने हामी भरी थी। अब इससे एक बात तो स्पष्ट है कि बीजेपी कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के सामने दबाव में है और सिर्फ जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर ही नहीं बल्कि जातीय जनगणना को लेकर भी नीतीश कुमार बीजेपी पर लगातार हमलावर है। वो चाहते तो फोन पर सीधे प्रधानमंत्री मोदी से बात कर सकते थे, लेकिन बाकायदा उन्होंने पत्र लिखा है और प्रधानमंत्री से मिलने का समय मांगा है और बीजेपी की तरफ से अभी भी समय नहीं मिल पाया है। आपको बता दें कि एनडीए में नीतीश सरकार में बीजेपी कोटे से मंत्री नीरज सिंह बबलू ने एक बार फिर से जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर एक बार फिर से मामले को गरमा दिया। उन्होंने कहा कि बिहार में ये कानून लागू होना चाहिए, लेकिन जेडीयू इसको लेकर कहीं से भी तैयार नहीं है। उनका साफ कहना है कि अगर बिहार में जनसंख्या को नियंत्रित करना है तो महिलाओं को शिक्षित करना होगा। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि जेडीयू और बीजेपी की तकरार जिस तरह बढ़ रही है, अब बिहार की सियासत किस ओर जाएगी, क्योंकि नीतीश कुमार अभी तक दबाव बनाने में सफल हैं। और ये वाकया जो हुआ है, जब उन्होंने बिहार के दो उप मुख्यमंत्री के सामने ये बयान दिया और जब उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो Tarkishor Prasad ने इसमें हामी भरी, तो ये बताता है कि बीजेपी कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के सामने सहमी हुई है, दबाव में है, क्योंकि उनको डर है कि नीतीश कुमार जो पाला बदलने के लिए जाने जाते हैं, अगर नीतीश कुमार पर डायरेक्टली कोई अटैक करता है तो वो आरजेडी में जाने को तैयार हो सकते हैं। और एक बात और आपको बता दें कि नीतीश कुमार के काफी करीबी पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं श्रवण कुमार, जो उनके ही गृह जिला से हैं, साथ ही साथ स्वजातीय हैं। उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए कहा था कि गठबंधन के द्वार खुले होते हैं, राजनीतिक संभावनाओं का द्वार है, यानी जेडीयू अब स्पष्ट संदेश दे चुकी है कि अगर एनडीए के अंदर खटपट होती है, बीजेपी ज्यादा हावी होने की कोशिश करती है, जिस तरीके से पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने नीतीश कुमार को घेरा था, अगर उस तरीके से बीजेपी ज्यादा हमलावर होती है तो वो आरजेडी के साथ भी जा सकते हैं। इसका स्पष्ट रूप से संकेत नीतीश कुमार के काफी करीबी पूर्व मंत्री श्रवण कुमार ने दे दिया था। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि बीजेपी और जेडीयू की टकराहट जिस तरीके से बढ़ रही है तो बिहार की सियासत में क्या कुछ होने वाला है। आप देखते रहें Janta Junction, हम आपको बिहार की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।